Hi everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो संडे का दिन है और सुबह के करीब साढ़े नौ या पौने दस का टाइम हो रहा है, मतलब काफ़ी टाइम हो गया है। और यहाँ पे देखिए काम लगा हुआ है जो है। तो इस वाले रूम में जो कोने में अलमारी थी बड़ी सी, उसी में दरवाज़ा लग रहा है। तो सुबह से ही करीब एक डेढ़ घंटे हो गए जो है काम स्टार्ट हुए। सारा फ्रेम वगैरह बना के इन्होंने ले आया था, बस यहाँ पे फिट ही करना था। तो बहुत पहले कमेंट भी आया था कि हाँ दी आप इसमें जो है पर्दा लगवा दीजिए, इस अलमारी पे बड़ा सा मतलब अच्छा सा पर्दा लगवा दीजिए, ऐसे अच्छा नहीं लग रहा है। तो मैंने एक साड़ी का ऐसे ही ना इस पे जो है टांग दिया था, कुछ मतलब ये नहीं सोच के आ, कुछ ख़रीदा नहीं था, बस ऐसे एक साड़ी का छोटा सा पहले से ही था, उसी को बस टांग दिया था। तो दिमाग में पहले से था ही कि हम लोग को इसमें जो है दरवाज़ा लगवाना है, इसी वजह से मैंने पर्दे वगैरह नहीं ख़रीदे कि फिर उसमें जो है ना वेस्ट होगा पैसा वगैरह, एक बार ख़रीदूँगी तो फिर उसका यूज कहीं और हो नहीं पाएगा। तो बस इसी वजह से रुकी हुई थी, आ, काम रुका हुआ था। तो आप लोग को भी लगता है ना कि जैसे कुछ आप सजेशन देते हैं और हम लोग उस टाइम पे तुरंत नहीं करते हैं, तो बस इसी वजह से रुकी हुई थी। नहीं तो मैं पर्दा जो है आ, मतलब मेरे दिमाग में ये था कि दरवाज़ा अगर नहीं लगेगा तो मैं पर्दे ही लगा दूँगी, लेकिन आ, बस ये था कि नहीं पर दरवाज़ा तो लगाना ही लगवाना है। दरवाजे से क्या होता है ना कि एक तो लुक भी अच्छा आता है, दूसरी चीज़ की जो सामान हम रखते हैं ना वो गंदा नहीं होता है, मतलब साफ़ सुथरा रहता है। तो ये चीज़ थोड़ा सा सही रहता है। पर्दे में क्या है, देखने में तो सही लगता है लेकिन गंदगी उतनी ही होती जाती है। और तन्मय को भी ज़रूरत होने लगी थी, अब जो है उसके बुक वगैरह बढ़ने लगे हैं, तो उसको भी थोड़ी सी जगह की प्रॉब्लम हो रही थी, तो अभी ज़रूरी हो गया था, तो बस काम लग गया। तो उधर काम चल रहा है और इधर मैं जो है बना रही हूँ नाश्ता। तो एक बारी सुबह नाश्ता हो चुका है, ये दूसरा वाला नाश्ता है। तो हुआ क्या कि आज इनका मन था, मतलब कल ही कहा था इन्होंने कि संडे को जो है ये भुट्टे बनेंगे, इसकी घुघरी बनेगी, लेकिन भुट्टे आए नहीं कल। तो आज सुबह इन्होंने दुकान वाले भैया से बोला था कि जो है भुट्टे लेके आना, तो तुरंत मुझे जो है बताना, फ़ोन करना जो है मैं आऊँगा लेने। तो वही सुबह मैंने बना दिया था फ्रेंच फ्राइज़ आलू वाले, तो वो थोड़ा थोड़ा हमने खाया था क्योंकि लेट हो रहा था, टाइम ज़्यादा हो रहा था, और मुझे ये भी था कि पता नहीं आएगा कि नहीं आएगा, तो बिना खाए ही सब लोग रह जाएंगे। तो फिर जब ये आ गया तो इन्होंने छीला इसको, पूरा इसका दाना वगैरह निकालना होता है, फिर धो के छान के सब रख दिया था, तब तक मैं नहाने चली गई। नहा के पूजा वगैरह करने के बाद अभी जो है इसको बनाया। तो इसको बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है और टेस्टी बहुत लगता है, समय भी नहीं लगता और इसमें कुछ मतलब डाला भी नहीं जाता है, सिर्फ तेल सरसों का और उसमें लहसुन, एक आध मिर्च जो है एक दो, बहुत ज़्यादा नहीं, और नमक, काली मिर्च, सिर्फ यही तीन चार चीज़ें पड़ती हैं और ये बहुत ही टेस्टी लगता है। जो भुना जाता है आग पे वो भी अच्छा लगता है, लेकिन जो कच्चा रहता है ना उसकी घुघरी भी बहुत टेस्टी लगती है। तो अभी शुरुआत में ये घुघरी अच्छी लगेगी और कुछ दिन बाद ना फिर बस भुना ही जाएगा, वही वाला अच्छा लगेगा। जब थोड़ा सा ये होता है ना कि दाना मोटा हो जाता है, पक जाता है, तो फिर भुना वाला ही अच्छा लगता है, उसकी घुघरी नहीं अच्छी लगती। तो हम लोग एक दो बार तीन बार ऐसे मतलब बन जाता है, जब भी सीज़न इसका रहता है ना तो बनता है। और मेरे घर में क्या है ना, सीजनल चीज़ें जो है ना बहुत मतलब सब लोग पसंद करते हैं। सीज़न में जो चीज़ें आती हैं ना वो घर में ज़रूर बनेगा। तो बस नाश्ता वगैरह करने के बाद मैंने किचन वगैरह समेटा जो है और जो भी आ, मतलब किचन के जो भी काम थे वो सब निपटाए। थोड़ी बहुत एडिटिंग की भी काम जो है कर लिया। उसके बाद ये काम पूरा हुआ। मतलब घर में अगर कोई काम लगा हो ना तो फिर ये होता है ना कि कुछ और काम हम साफ़ सफाई का तो बिल्कुल ही नहीं कर सकते, सब लोग फंसे होते हैं। और बीच बीच में आके देख भी रही थी कि मतलब कैसे हो रहा है, क्या हो रहा है, कुछ बताना। फिर कुछ चीज़ें मतलब घट गई थी कुछ इसमें, तो फिर लेने भैया चले गए थे मार्केट, तो उनको फिर से एक आध घंटे लग गया, लेट हो गया उतना। तो वही सब आ, मतलब किचन का काम मैंने निपटाया और अभी जो है लंच की भी तैयारी शुरू कर दी है। दाल रख दिया है मैंने, बाकी और मतलब दाल चावल ही बनेगा क्योंकि नाश्ता आज दो बार हो गया है, तो फिर बहुत ज़्यादा कुछ नहीं बनाऊंगी, सिर्फ दाल चावल और आलू मैंने डाल दिए हैं दाल में ही, तो उसी का चोखा बना दूंगी, बस सिंपल सा, क्योंकि इधर भी काम बढ़ गया है। पूरी अलमारी जो है ना इतनी ज़्यादा गंदी हो रखी है और सामान मैंने कुछ हटाया नहीं था क्योंकि धूल गंदगी वैसे भी पड़ी हुई थी और भैया ने भी बोला कि बहुत ज़्यादा नहीं होगा जो है रहने दीजिए, लेकिन ना वही है कि लोग बोल तो देते हैं लोग कि नहीं होगी गंदगी। उसके बाद ड्रिल मशीन चलाया, थोड़ी सी तोड़ फोड़ भी की, इतनी ज़्यादा गंदगी पूरे रूम में धूल धूल ही भर गया। तो गद्दे वगैरह हटा के जो है धूप में डाले गए हैं, बाकी ऊपर जो बुक कॉपी सब रखा हुआ था वो सब नीचे उतारा गया है सारा सामान, और उसको मैं पोंछ रही हूँ कि इसी बहाने चलो एक बार अच्छे से ना सफाई भी हो जाएगी। और फिर मैं चेक भी कर ले रही थी कि कौन सा बुक रखना है कौन सा हटाना है। तो सारे तन्मय के ही हैं, उसमें से कुछ जो है मेरा भी है, जैसे बीएड वगैरह का टीईटी का ये सब जो मैं तैयारी कर रही थी वो सब भी हैं। और ज़्यादा तन्मय का ही है, उसका शुरू से लेके अभी तक का जो है ना पूरा मतलब बुक वगैरह रखा है हमने। आ, ये पूरा जो है मुझे लग रहा है कि क्लास वन से अभी तक की सारी किताबें उसकी रखी हुई हैं। तो अभी जैसे नाइन्थ टेंथ की बुक की ज़रूरत तो उसको हमेशा पड़ती है और बाकी जो है ज़रूरत तो नहीं पड़ती है, तो ऊपर हमने रख दिया है कि जब ज़रूरत कभी लगेगा, शायद जो बहुत पहले वाली जो है वन से लेके फिफ्थ तक की तो उनकी तो ज़रूरत नहीं लगने वाली है, उसके बाद की शायद कभी कभार कुछ हो जाता है ना कि कुछ देखना होता है, कुछ पढ़ना होता है, तो सारी अभी रखी हुई हैं। तो सब ऊपर वाले अलमारी पे रख दिया गया है कि उस पर जगह भी है और मतलब ऐसी चीज़ें ही उस पर रखी जाएंगी कि जो डेली यूज़ में नहीं होती, मतलब उसको कभी कभार ही देखना होता है। तो ऊपर वाला सारा सामान इन्होंने अलमारी पोंछी और सब कुछ रख दिया, आ, मैंने जो है पकड़ाया और इन्होंने रखा। और नीचे का जितना है ये तो इस पे मैंने पेपर बिछा के, और धूल ना इतना ज़्यादा हो रखा है कि एक बार में अभी ख़त्म नहीं होगा जब तक कि दो तीन बार नहीं पोंछा जाएगा। मैं रखते जा रही हूँ, फिर से पोंछते जा रही हूँ, लेकिन फिर भी जैसे लग रहा था ना कि धूल ख़त्म ही नहीं हो रहा है। तो अलमारी में जो सामान रखने थे फ़िलहाल अभी बहुत थोड़ा सा ही मतलब रख दिया है। अब ये हो गया ना कि एक जगह हो गया है, बीच में मैंने जो है वो आ, लकड़ी के पट्टे का वो लगवा दिया है, तो और भी जगह अलमारी का भी बड़ी थी तो थोड़ा सा जगह बढ़ गया है। तो वही बुक के लिए उसके लिए ही जगह कम पड़ रहा था, उसको जो है ना जगह थोड़ा सा मतलब कम पड़ रहा था, किताबें वगैरह बढ़ती जा रही थी, तो हुआ कि नहीं ये अलमारी बनाना ज़रूरी हो गया है। तो बस उधर का पूरा पोंछने के बाद अभी इधर जो है पूरा झाड़ ले रही हूँ, बहुत ज़्यादा धूल हो रखा है। तो इधर देखिए बेड पे, टेबल पे, टेबल तो पूरा भरा पड़ा था जो है, और बस ना थोड़ी सी तोड़ फोड़ हुई है, बाकी ड्रिल मशीन चला है, बस उसी से इतनी सारी गंदगी निकली हुई है। तो बस पूरा झाड़ने के बाद अभी जो है झाड़ू लगा ले रही हूँ। उसके बाद भी मुझे फिर से एक बार डस्टिंग करनी ही पड़ेगी, एक दो बार में। वही है ना कि जब ज़्यादा गंदगी हो जाती है ना तो एक बारी में नहीं निकलता है, दो बार में, जब तक कि उसको दो तीन बार मतलब आज थोड़ा सा किया जाएगा, उसके बाद कल भी अच्छे से किया जाएगा, तब जाके मतलब पूरा धूल साफ होगा। तो टाइम भी काफ़ी ज़्यादा हो गया है, मतलब वही दस बजे तो ये सब नौ बजे ये काम स्टार्ट ही हुआ है। फिर हमने नाश्ता वगैरह किया, किचन समेटा, मतलब ये साफ़ सफाई में मैं लगी थी करीब एक बजे, एक डेढ़ बजे मैं लगी हूँ जो है।
एक डेढ़ क्या दो बज गया होगा शायद, तो टाइम अच्छे से याद नहीं है, लेकिन लेट काफ़ी हो गया। तो पूरा जो है एक से दो घंटे लगे जो है रूम को साफ़ करने में। तो मेन वही अलमारी से चीज़ें हटाना, फिर पोंछ के पूरा रखना, और बहुत दिन से ऊपर वाले पे ना बहुत दिन से सारी किताबें वगैरह पड़ी हुई थी, उसको बहुत जल्दी जो है नहीं साफ़ हो पाता है ना। अब लग गया है तो ये है कि अब गंदी नहीं होंगी जल्दी। तो उस बीच बीच में कभी कभार जैसे जब deep cleaning होती है तभी करना पड़ेगा, जल्दी नहीं करना पड़ेगा। नहीं तो ऐसे क्या होता था, गंदी तो हो ही जाती थी लेकिन मैं कर नहीं पाती थी। ऊपर मतलब वही है, सीढ़ी वगैरह लगा के फिर सफाई करनी होती है। तो सारा कुछ समेट के झाड़ू वगैरह मैंने लगा दिया है। उसके बाद मैं फिर से किचन में चली गई। तो वही है ना कि हम औरतों को ना कितना भी काम हो लेकिन किचन का काम सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है। हम सारे काम बीच में छोड़ सकते हैं लेकिन किचन का काम टाइम पे निपटाना होता है। तो ये दाल हो गया था, तो चावल रखना था और चोखा भी बनाना था। और भी सामान जो इस रूम से निकले हुए थे ना साफ़ करने के लिए, डस्टिंग के कपड़े तो बहुत ज़्यादा हो गए, तो मतलब वो सब तो ऐसे ही देखिए टेबल पे बाहर रखे हुए हैं, तो मैं कुछ समेट नहीं पाई। इन्होंने बोला कि तुम जाओ किचन का काम निपटाओ, तब तक मैं पोछा लगा देता हूँ। तो वही मैंने बोला ठीक है। शाम भी हो गया, मतलब हम लोग को खाना खाने में ना चार बज गया। तो बस ये सारे काम छोड़ के कि मैं धीरे धीरे शाम तक जो है निपटाऊंगी, पहले खाना पीना हो जाए, सब लोग खा लें, नहीं तो फिर और समय बीत जाता ना, तो फिर वो खाना मतलब खाने का मन नहीं करता, फिर पूरा रूटीन गड़बड़ हो जाता। तो फिर हमने खाना खाया, उसके बाद जो है एक आध घंटे रेस्ट किया। बहुत ज़्यादा मतलब इतना ज़्यादा थकान हो रही थी ना, पैरों में दर्द, मेरे इतना ज़्यादा पैर आज दर्द कर रहे थे। वैसे भी आजकल पता नहीं क्यों मतलब बहुत दिनों से, करीब आठ दस दिन से ना मेरा पैर बहुत ज़्यादा दर्द कर रहा है, और जिस दिन थोड़ा सा काम ज़्यादा हो जाता है तो उस दिन और भी दर्द करता है। और ये भी काफ़ी थक गए थे। तो संडे के दिन ना इनका भी काम बहुत बढ़ जाता है और बहुत ज़्यादा हेल्प करते हैं, बहुत ही ज़्यादा। मतलब जो काम मैं नहीं कर पाती हूँ वो काम इन्हीं के ज़िम्मे रहता है कि यही करेंगे। और जो करती भी हूँ तो बहुत ज़्यादा मतलब बिज़ी तो डेली रहना ही है, तो ये संडे को ना मतलब हेल्प कर देते हैं कि रहने दो, मैं ये काम कर दूँगा या ये निपटा दूँगा, तुम ये काम छोड़ दो, तो काफ़ी हेल्प मिल जाती है। तो बस अभी जो है चाय वगैरह पीने के बाद शाम को वही आ, करीब छः बज रहे होंगे, तो चाय वगैरह हो गया है। और अभी फिर से मैं लग गई हूँ इसी रूम में। तो इधर का अलमारी वगैरह नहीं पोछा था, तन्मय आया ना तो उसने अपना बुक कॉपी नीचे का जो है थोड़ा बहुत साफ़ किया कि बहुत धूल हो गया है, बहुत धूल हो गया बोल रहा था। तो बस ऊपर का मैंने कपड़े वगैरह हटा के उस अलमारी में रखे और इस पे जो है टेबल वाले बुक वगैरह इस पे रख दिए हैं। तो थोड़े बहुत काम निपटाए, बहुत ज़्यादा तो नहीं, लेकिन फिर भी जो चीज़ था कि नहीं इसको छोड़ नहीं सकती तो वो सब मैंने कर दिया कि साफ़ कम से कम हो जाए जो है, धूल धूल ना दिखे, क्योंकि धूल रहता है ना तो अभी वही फ़ैन चल रहा है तो वो ना और ज़्यादा उड़ के फिर दूसरी चीज़ों पे जाएगा, तो जो चीज़ें साफ़ है ना वो भी गंदी हो जाएंगी। तो वही सब मैंने निपटाया। तो बस अभी अलमारी आपको दिखा दे रही हूँ। तो अंदर देखिए नीचे वाला बिल्कुल अभी खाली है, एक कार्टून रखा हुआ है मैंने, बस उसमें कुछ कपड़े हैं और मतलब बेडशीट वगैरह जो कुछ बड़े होते हैं, मतलब नए कुछ भी हैं और एक दो पुराने भी हैं सिलने के लिए, सारे सिलाई वाले हैं। और ऊपर वाले पे बुक कॉपी है। तो अभी जो है तन्मय इसमें कुछ रखेगा और मतलब वो सही से रखेगा। मैंने सिर्फ सिंपल सा जो मुझे समझ में आ रहा था मैंने उतना रख दिया है। कपड़े वगैरह तो मेरे जिम्मे रहता है, बाकी बुक कॉपी सब उसी का सिस्टम रहता है, वो अपने हिसाब से रखता है। तो ऊपर इधर जो है आ, कुछ ऐसी चीज़ें, मतलब घर में देखिए बहुत सारी ज़रूरत की चीज़ें होती हैं। ये रेड वाला जो बैग है ना, इसमें मैंने सारे कपड़े वाले जो बैग झोले आते हैं नहीं सामान वगैरह, वो सब मैंने भर के पन्नी बड़े बड़े जो हैं वो सब रखा हुआ है। बेडशीट एक तरफ रखा हुआ है, बीच में कुछ पुराने कपड़े रखे हुए हैं। तो बस इधर पूरा रूम वगैरह साफ़ कर लिया है। बाकी जो बचा है ना वो अब कल होगा, क्योंकि बहुत ज़्यादा फिर बाद में मैंने देखा ना तो थोड़े बहुत काम ऐसा लग रहा था ना कि अभी काम जो है ये भी पोंछना है, ये भी पोंछना है, ऐसा लग रहा था। देखिए टेबल के नीचे तो अभी शाम भी हो गया ना, तो इस टाइम पे सफाई वगैरह करते नहीं हैं, तो इस वजह से भी मैंने छोड़ दिया कि अब कल ही करूँगी। इधर देखिए सारा साफ हो गया, अब दरवाज़ा लग गया ना तो कितना अच्छा लग रहा है, अब लुक अच्छा आ रहा है जो है। तो ये चीज़ है फाइनल जो है, ये काम हमारा आज पूरा हो गया। बाकी जो और साफ़ सफाई करनी है वो कल होगी। तो बस उसके बाद मैंने दिया बत्ती करी, टाइम काफ़ी हो गया था, लेट ही हो रहा था। उसके बाद सब्जी वगैरह कट की और अभी बना रही हूँ रात का खाना। तो कितना भी हम थके हों कुछ भी हो, लेकिन किचन की duty हमारी ना कभी ख़त्म नहीं होती, ये duty हमें करनी ही होती है। तो बस यहाँ पे बना रही हूँ भिंडी की, भिंडी और आलू की सब्ज़ी और रोटी बनाऊंगी। कुछ और बनाने का जैसे हिम्मत नहीं हो रही थी कि बस सिंपल सी सब्ज़ी रोटी बना देती हूँ। उसके बाद जो है खाना पीना करने के बाद तब आराम किया जाएगा। तो बस वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। आज का व्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thanks for watching.